शुभम राय जो कि IBPS के एग्ज़ाम देके बहुत ही एनुअल नंबर से पास किए हैं।
मैंने पहली बार ये एग्ज़ाम दिया है और पहली बार में जी मुझे सफलता प्राप्त हुई है। हम बिहार के निवासी हैं, ज़िद्दी तो होते ही हैं, जो ठान लेते हैं वो तो करके दिखाते ही हैं। कहते हैं ना, एक बिहारी सब पे भारी।
जब इनको रिजल्ट आया तो ये दौड़ करके हम लोगों के पास गए, हम लोग खुशी का ठिकाना नहीं था, बहुत हम लोग खुश हुए थे। इतना मतलब हम लोग ज़मीन पे मतलब पैर नहीं रुक रहा था।
मेरा लड़का जो मेरा मनोबल था वो आगे बढ़ा दिया है। यही सपना अब है कि मेरा आई ए एस बन के लड़का एक दिन मेरा सपना का साकार करे।
इसमें सबसे ज़्यादा योगदान किसका रहा?
जी माता पिता का योगदान तो सर्वप्रथम रहता ही है, साथ ही आ, कुछ मेरे मित्र हैं। ये कह सकते हैं कि सारे सपोर्ट माँ बाप के होते हुए भी अगर वो नहीं होते तो शायद मैं यहाँ तक नहीं पहुँच पाता।
खुशी के तो हम लोग का मतलब हैरान नहीं है, बहुत खुशी हुआ।
अभी उन्होंने बताया कि हम आई का भी तैयारी करते ही रहेंगे, उस पर आप क्या बढ़ावा देना चाहेंगे?
बढ़ावा देना चाहेंगे, जो पैसा लगेगा हमारे जो भी दो चार कट्ठा जड़ ज़मीन है, हमारे पास पैसा नहीं है, बेच के लगा देंगे।
बैंक साथी दे रहा है पचास हजार रुपए तक कमाने का शानदार मौका और वो भी बिना किसी इन्वेस्टमेंट के। आज ही बैंक साथी ऐप डाउनलोड करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Jhalko Gopalganj में अवधेश और आज हम पहुंचे हैं फुलवरिया थाना क्षेत्र के कंधवलीया मांझा गांव में। बता दें कि यहाँ के रविंद्र राय के पुत्र शुभम राय जो कि IBPS के एग्जाम देके बहुत ही एनुअल नंबर से पास किए हैं और अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं, अपने गांव का नाम रोशन किए हैं, साथ साथ अपने पूरे ज़िले का भी नाम रोशन किए हैं। आप देख सकते हैं जो कि आप मेरे बगल में बैठे हैं, ये है शुभम राय। आइए इनसे हम बात करते हैं और जो इस काबिल बने हैं इसका राज जो है कि जानना चाहते हैं इनसे। और शुभम जी, सबसे पहले तो Jhalko Gopalganj में आपका स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी आ, आपने ये जो IBPS का एग्ज़ाम दिया है इस पर क्या कहना चाहेंगे? पहले तो आप मेरे दर्शक को ये बताइए कि IBPS होता क्या है?
जी, एक IBPS एक संस्थान है जिसका पूरा कहा जाता है कि institute of banking personnel selection. इसमें ये होता है कि जो बैंकों में जो भर्तियां होती हैं उसमें भर्तियां लेने का काम ये संस्था करती है, यही IBPS है।
तो इसमें आपने एग्ज़ाम कब दिए थे सर?
जी, इसका जो मेरा प्रीलिम्स हुआ था वो 26 दिसंबर को हुआ, साथ ही मेंस 30 जनवरी को हुआ और इसके साथ मेरा इंटरव्यू भी 5 मार्च को मैंने मतलब दिया था, जिसका फाइनल रिजल्ट 1 अप्रैल को हुआ था।
जी, आपका इंटरव्यू कहाँ पर हुआ था सर?
जी, मेरा तीनों ही एग्ज़ाम प्री मेंस और इंटरव्यू पटना में ही हुआ था।
तो आ, आप ये एग्ज़ाम इसके साथ साथ और कुछ भी करते हैं?
जी जी, बेसिक तौर से तो मैं आईएएस की ही तैयारी करता हूँ, साथ ही मतलब थोड़ा समय ज़्यादा लगने के कारण चाहे मेरी परिस्थितियाँ ऐसी हैं थोड़ा उसकी वजह से थोड़ा मुझे इस सेक्टर में भी आना पड़ा, तो मैं भी भी आईएएस की ही तैयारी कर रहा हूँ। साथ ही ये दिया तो इसमें मतलब बाई लक कहें या थोड़ा हो ही गया।
जी, आप कितने नंबर से मतलब आपका ये हुआ है?
जी, लगभग मैंने इसमें साठ प्रतिशत से ऊपर मैंने इसमें अंक प्राप्त किए हैं, जहाँ पे जो कट ऑफ था वहाँ पे लगभग छियालीस सैंतालीस परसेंट भी था। तो मैंने पहली बार ये एग्ज़ाम दिया है और पहली बार में जी मुझे सफलता प्राप्त हुई है।
जी, आप जब ये एनुअल नंबर से पास हुए तो आपके घर में खुशियाँ थी उस टाइम?
जी जी ऐसा पहली बार हुआ कि किसी आ, मतलब संस्था का मैं एग्ज़ाम दिया हूँ रिज़ल्ट आ रहा हो और मैं पहली बार ऐसा था कि मैं घर में था। हाँ मतलब यहाँ के लिए सरकारी नौकरी बहुत बड़ी चीज़ है। वैसे मेरी प्राथमिकता तो आईएएस बनने की ही है, लेकिन हाँ घर में सभी खुश हैं कि हाँ चलिए एक रोज़गार मिला, सरकारी नौकरी मिली। जी, खुशियों का माहौल है घर में।
कहीं ना कहीं ये जो कि IBPS है पूरा गवर्नमेंट है।
जी जी, गवर्नमेंट संस्था है।
अच्छा, अगर आपके ही तरह जो लोग ये करना चाहते हैं, IBPS का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, उनको क्या करना चाहिए?
जी जैसे मेरा वहाँ का पढ़ने का अगर वो है तो यहाँ का जैसे माहौल है, यहाँ पे थोड़ी असुविधाएँ हैं, जैसे इंटरनेट वगैरह की थोड़ी कमी है और थोड़ा ये है कि थोड़ा घर छोड़ने से आप थोड़ा एकाग्र मन से वहाँ तैयारी कर पाते हैं और कोई चीज़ें वहाँ आपके मन में नहीं आती हैं। तो मैं वहाँ पे दिल्ली में कोचिंग से निकलने के बाद मैं लाइब्रेरी चला जाता था, वहाँ लाइब्रेरी में बैठ कर पढ़ता था। तो यहाँ का अगर वो युवा अगर ऐसा करना चाहते हैं तो हाँ आजकल सुविधाएँ भी हैं, अगर वो यहाँ पढ़ पाते हैं तो यहाँ भी तैयारी कर सकते हैं, यहाँ से हट के भी तैयारी कर सकते हैं। इस एग्ज़ाम को क्लियर करने में मुझे तीन महीने लगे सर। तो यहाँ के युवा भी ऐसा मन लगा के अगर पढ़ाई करें तो वो भी कर सकते हैं।
और मेरे दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे जो आपके तरह फिर भी वो भी बनना चाहते हैं?
जी आ, ये बनना ये है कि अगर हम बिहार के निवासी हैं, ज़िद्दी तो होते ही हैं, जो ठान लेते हैं वो तो करके दिखाते ही हैं। बस एक मन में विश्वास रहेगा तो ज़रूर हम लोग कर लेंगे। कहते हैं ना, एक बिहारी सब पे भारी। थोड़ा अच्छा लगता है ये सुन के भी। कभी ऐसा नहीं फील होता है दिल्ली में रहते हुए कि हम बिहारी हैं। होता है, कोई कहता है बिहारी तो बहुत फ़ख्र भी होता है कि जी हाँ बिहारी हैं। और मतलब एक है कि विश्वास है, गर्व है कि हाँ हम बिहारी हैं, जो सोच लेते हैं वो करके दिखाते हैं। आईएएस में भी हम लोग आगे करते हैं, आईएएस पीसीएस भी यहाँ से सबसे ज़्यादा निकलते हैं। तो हाँ एक है जिद है बिहारियों के अंदर, जो ठान लेंगे वो तो कर ही लेंगे।
जी सर, ये जो आपने मुकाम हासिल किए हैं तो इसमें सबसे ज़्यादा योगदान किसका रहा?
जी माता पिता का योगदान तो सर्वप्रथम रहता ही है, साथ ही आ, कुछ मेरे मित्र हैं, जैसे आ, मेरे गोरखपुर के सबसे प्रिय मित्र जो खास हैं, जैसे अभिषेक, प्रतीक और अमित श्रीवास्तव, सौरभ, आदित्य भारद्वाज, संदीप गुप्ता, अमित सिंह, ये सब बहुत सारे ऐसे मित्र हैं जो मुझे फाइनेंशियली से लेके और जैसे मेंटली जो भी होता है, उन्होंने हर तरह से मेरी मदद की है।
रहता है।
ये कह सकते हैं कि सारे सपोर्ट माँ बाप के होते हुए भी अगर वो नहीं होते तो शायद मैं यहाँ तक नहीं पहुँच पाता, क्योंकि मैं बता दूँ जिस वक्त मेरा मेंस था पटना में, उस वक्त मैं चल नहीं पा रहा था, मुझे न्यूरो की प्रॉब्लम हो गई थी पीछे। तो मेरा एक दोस्त है प्रतीक, वो गूगल में भी काम करता है, बहुत अच्छे पोस्ट पर वो भी है, प्राइवेट संस्था में ही है, लेकिन उसने मेरी मदद की। वो मुझे प्री भी दिलवाया ले जाके, मेंस भी दिलवाया, इंटरव्यू भी दिलवाया।
जैसे कि आपने बताया कि माता पिता के साथ मेरे दोस्तों का सबसे बड़ा इसमें योगदान रहा, फिर आप उन दोस्तों को क्या कहना चाहेंगे?
जी दोस्तों को तो खैर धन्यवाद तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन ये है कि हाँ जब तक है जान दोस्तों के लिए ही है। जी।
चलिए, बहुत अच्छा इन्होंने बताया कि हमारे माता पिता के साथ, माता पिता का तो आशीर्वाद जो है कि हरदम सदैव बने रहता है हम लोगों पर, लेकिन इनके माता पिता के साथ साथ इनके दोस्तों का भी इसमें बहुत बड़ा योगदान रहा और दोस्त को ये बहुत अच्छा शुक्रिया अदा किए।
आइए उनसे, उनके माता पिता से भी हम कुछ बातचीत करते हैं। उनके माता जो है कि इन्होंने बताया कि हथुआ प्रखंड के वो प्रिंसिपल है। जी माता जी, आपका जो है कि लड़का IBPS के एग्जाम में बहुत अच्छा मुकाम हासिल किया, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
मेरा लड़का जो मेरा मनोबल था वो आगे बढ़ा दिया है।
हम्म।
मैं तो एक छोट मोट शिक्षक के पद पर हथुआ प्रखंड में कार्यरत हूँ, लेकिन मेरा यही मनोबल था कि मेरा लड़का एक दिन आईएएस के पद निकाले, पोस्ट निकाले, लेकिन आईएएस नहीं निकाल करके राजभाषा पदाधिकारी का पोस्ट लिया।
हम्म। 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 हम्म।
यह पा करके हम बहुत खुश हैं, हम लोग सभी परिवार खुश हैं कि आगे चल के मेरा आईएएस एक न एक दिन लड़का आईएएस ज़रूर बनेगा।
हम्म। हम्म। कहीं ना कहीं मन में अभी आईएएस का सपना चल रहा है।
चल रहा है। यही सपना अब है कि मेरा आईएएस बन के लड़का एक दिन मेरा सपना का साकार करे।
हम शुभम राय जी के जो पिता हैं, इनसे भी हम कुछ बातें करना चाहेंगे। शुभम राय जी जो है कि IBPS के एग्जाम निकाल कर बहुत ही अच्छा पोस्ट हासिल किए हैं, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे सर?
देखिए, पहला नंबर है कि खुशी का तो हम लोग का मतलब धरान नहीं है, बहुत खुशी हुआ।
हम्म। हम्म।
तो चलो एक गवर्नमेंट सर्विस आया हमारे घर में।
हम्म।
उसके बाद से बचपन से हम ये लोग को नर्सरी से जब पढ़ाना पढ़ाने लगे तो बहुत मजबूरी से पढ़ाए हैं।
हम्म।
ये लोग हाई स्कूल जब किया लो, हमारे तीन बच्चे, दो लड़की दो बीटेक है लो, इनको बीटेक में एडमिशन करा कर एक लाख रुपया फीस देकर छुड़वा दिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
बीटेक नहीं कराया, बीटेक नहीं कराया। हम बोले कि बीटेक तुमको प्राइवेट कंपनी में जाना नहीं है, सरकारी नौकरी चाहिए। मेरे पास कोई धन संपत्ति का कोई मतलब नहीं है, एक सरकारी नौकरी चाहिए। एक लाख रुपया बीटेक में एडमिशन करा कर हम उसको बाज गए, हम छोड़ दिए, पैसा वापस नहीं लिए। उन्हें सरकारी नौकरी तरफ भागो। ये लोग इंटर हाई स्कूल किया लो तो बोले पैसा खर्चा करेंगे हम, चीटिंग नहीं करा पाएंगे। तो चीटिंग का हाल हमारे बच्चे नहीं जाने हैं। तीन बच्चे हैं, दो लड़के एक लड़का, लेकिन बोले हैं कि चीटिंग के हाल हम नहीं जानते हैं, ये कैसा होता है, और तू लोग भी नहीं जानने का, तो अपने दिमाग से पढ़ो, पढ़ कर निकलो, जो करना है वो अपने बल पर करो, चीटिंग बाजी नहीं चलेगा।
जो करना है अपने बल पर करो।
पैसा हम खर्चा कर रहे हैं चीटिंग करने के लिए नहीं। फर्स्ट बार में मान लीजिए कि एक ट्राई किया तो फर्स्ट बार में अपना एक पोस्ट आया, इसलिए जिसमें लगा है वो भी हो सकता है भगवान अगर गणेश जी चाहेंगे तो आएगा।
हम्म। हम्म।
वही हम लोग का सपना है कि घर का हम लोग बहुत कमज़ोर आदमी हैं, हमारे घर में कुछ है नहीं, और ना कुछ चाहिए मेरे को, कुछ नहीं चाहिए, हमारा कुछ भी नहीं है, ना घर है, ना द्वार है, ना खेती है, ना बाड़ी है, मेरा कुछ नहीं, जो भी है भगवान का है।
हम्म। हम्म। अभी उन्होंने बताया कि हम आईएएस का भी तैयारी करते ही रहेंगे, उस पर आप क्या बढ़ावा देना चाहेंगे?
जी। बढ़ावा देना चाहेंगे, जो पैसा लगेगा हमारे जो भी दो चार कट्ठा जर ज़मीन है, हमारे पास पैसा नहीं है, बेच के लगा देंगे, पीछे नहीं।
लेकिन आईएएस बनना चाहेंगे वो, आईएएस अपन लड़कों को जरूर बनाएंगे।
हाँ ज़रूर बनाएंगे अगर गणेश जी चाहेंगे तो, हमारे कहने से, हमारे बनाने से नहीं बन पाएगा जी।
हम्म। हम्म
भगवान चाहेंगे, गणेश जी चाहेंगे, सब उन्हीं का है। उन्हीं का उन्हीं का देन है, उन्हीं का, उन्हीं को देना है। जो भी देंगे वही देंगे और जो है उन्हीं का है।
शुभम राय जी जो है कि IBPS के एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छा मुकाम हासिल किए है। उनको लेकर के पूरा परिवार ही नहीं, पूरे इस मोहल्ले के, इस पूरे मोहल्ले की, इस पूरे कॉलोनी की लोग खुश है और सब चाहते हैं कि ऐसा इन्होंने किया, बहुत अच्छा लगा। ये जो कि शुभम राय जी के चाचा जी हैं, इनसे भी हम कुछ पूछताछ करने, कुछ जानने की कोशिश करेंगे। जी, आप उनके चाचा जी हैं, आपका क्या नाम होगा?
हमारा नाम दशरथ राय है।
जी, ये जो शुभम जी इतना अच्छा मुकाम हासिल किए हैं, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
ये जब इनको रिजल्ट आया तो ये दौड़ करके हम लोगों के पास गए, हम लोग खुशी का ठिकाना नहीं था, बहुत हम लोग खुश हुए थे।
हम्म हम्म
और इससे हम लोगों को हमारे मन में इतना उत्साहित हुआ और इतना मतलब हम लोग को ज़मीन पे मतलब पैर नहीं रुक रहा था।
हम्म हम्म
और खुश से हम लोग, क्योंकि गांव में बहुत तरह के लोग हैं जो कि ये कह रहे थे, हम लोगों को शुरू से ही लोग दाबते हुए आए हैं, हम लोग कुछ किसी का जवाब नहीं दिए हैं।
हम्म
लेकिन ये हम लोग सोच रहे थे कि हमारे परिवार में कोई लड़का अच्छा विकास करे जो जिससे कि हम लोग उससे खुशी खुश हुए और मनोबल बढ़े हम लोगों को।
हम्म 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 हम्म
तो ये तरह का मतलब हम लोगों को पा करके एक भतीजा हमारा शुभम राय जो है अच्छा से मतलब रिजल्ट निकाला और ये नौकरी को पा करके हम लोग को बहुत खुशी हुई।
हम्म। फर्स्ट बार में ही एग्ज़ाम निकाल करके बढ़िया एक मुकाम हासिल किए हैं। तो इसके लिए आप अगर इस वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद।